हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं blueprint और आज के इस वीडियो में हम PCMB means physics, chemistry, maths, biology चारों सब्जेक्ट का blueprint देखने वाले हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में देखने वाले हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं आप सभी को एक बात बता दूं कि आप सभी का blueprint आ चुका है, तो सभी लोग पढ़ना शुरू कर दीजिए। और इसके अलावा फुल स्टडी मटेरियल आपको Study Gear के द्वारा दिया जाएगा, चाहे blueprint से रिलेटेड आईएमपी क्वेश्चंस हो, आईएमपी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, आईएमपी टॉपिक मिलेंगे, मॉडल पेपर मिलेंगे और टेस्ट सीरीज भी हम जल्द स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो भी स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं क्योंकि mpboard के लिए बेस्ट चैनल है Study Gear, full study material आपको मिलने वाला है। तो यहाँ पे physics का, भौतिक विज्ञान का हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पे आपका जो पेपर आएगा 70 मार्क्स का आएगा, सबसे पहले तो सबको पता है। इसके बाद यहाँ पे यूनिट आप देख सकते हैं, क्योंकि बच्चों को blueprint समझ में नहीं आ रहा है और इंग्लिश मीडियम में blueprint नहीं है, इसलिए मैं इंग्लिश मीडियम में भी अपलोड कर रहा हूँ ताकि किसी भी स्टूडेंट्स को किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर सबसे पहले तीन यूनिट है, यूनिट वन, यूनिट टू आपकी यहाँ है और यूनिट थ्री यहाँ पे है। और यहाँ पे देखिए blueprint कुछ अलग है, स्टूडेंट्स को अभी दिक्कत हो रही होगी, कंफ्यूजन होगी। तो यहाँ पे यूनिट वन में दो चैप्टर हैं आपके। यहाँ पे वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र जो कि है आपका इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। इसके बाद है chapter second electrostatic potential and capacitance, ये आपका चैप्टर सेकंड है स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता, ये आपका चैप्टर सेकंड है यूनिट वन से। और यहाँ पे आपका, यहाँ पे यूनिट वन हो गई। इसके बाद यूनिट सेकंड है आपकी विद्युत धारा जो कि है आपकी इलेक्ट्रिसिटी, जो कि है करंट इलेक्ट्रिसिटी, आपका चैप्टर सेकंड है विद्युत धारा। इसके बाद यूनिट थर्ड आपकी आ जाती है गतिमान आवेश और चुंबक तत्व, मीन्स यहाँ पे आपकी magnetic effect of current and magnetism. अब यहाँ पे देखिए बच्चों, आपका फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर था इसके अंदर, जो कि फिफ्थ चैप्टर हटा दिया गया है। यहाँ पे आपको फोर्थ के बाद डायरेक्ट सिक्स्थ चैप्टर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे देखिए तीन यूनिट है आपकी, ये टोटल तीन यूनिट हो गई। तीन यूनिट के अंदर चार चैप्टर हैं, सबको पता है। अब चार चैप्टर में से आपके इतने क्वेश्चन बनेंगे, आप देख सकते हैं अंकों का विभाजन, यहाँ पे मार्क्स को डिवाइड किया गया है। अब देखिए सबसे पहला, देखिए एक एक मार्क्स के कितने क्वेश्चन बनेंगे बच्चों, सात क्वेश्चन, सात प्रश्न बनेंगे एक एक नंबर के इन तीनों यूनिट में से, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो या फिर फिल इन the blanks हो या फिर मैचिंग हो या फिर वन वर्ड हो। तो यहाँ पे एक एक मार्क्स वाले जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सात क्वेश्चन आपके इन तीन यूनिट से पूछे जाएंगे। और इसके बाद तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनेंगे आपके इन तीनों यूनिट से। तो आपको पूरा जो मटेरियल है, पूरे टॉपिक है, वो सभी चैप्टर से पढ़ना होगा। तो यहाँ पे तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनने वाले हैं, मींस थ्री टू या सिक्स मार्क्स आपके हो गए और ऊपर सेवन वन या सेवन, सात अंक आपके यहाँ से हो गए। फिर इसके बाद चार चार मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनेंगे, इन तीनों यूनिट में से किसी भी चैप्टर से पूछे जा सकते हैं। एक किसी को नहीं है पता क्योंकि इस बार blueprint थोड़ा डिफरेंट है, अजीब सा है। तो यहाँ पे चार चार मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनेंगे। तो यहाँ पे टोटल मार्क्स हो गए आपके कितने, ट्वेंटी वन, इक्कीस नंबर के क्वेश्चन आपके इन चार चैप्टर से बनेंगे, तीन यूनिट से। तीन यूनिट हैं, तीन यूनिट के अंदर चार चैप्टर हैं, क्योंकि फर्स्ट यूनिट में आपके दो चैप्टर हैं। इन चारों चैप्टर से 21 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे इतनी बात सबको समझ में आ गई। अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे यूनिट जो फोर्थ है आपकी ये स्टार्ट हो जाती है, इसके बाद यूनिट फिफ्थ और इसके बाद है यूनिट सिक्स। अब यूनिट फोर्थ है आपकी वैद्युत चुंबकीय प्रेरणा और इसके बाद है प्रत्यावर्ती धारा। तो यहाँ पे यूनिट फोर्थ के अंदर जो आपके दो चैप्टर हैं, एक तो सबसे पहला कौन सा है यूनिट फोर्थ के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और हो गया आपका अल्टरनेटिंग करंट, जिसे आप कहते हैं प्रत्यावर्ती धारा। इंग्लिश में मैं रिपीट कर रहा हूं क्योंकि इंग्लिश में नहीं है तो बच्चों को दिक्कत हो सकती है। जो आपका है यहाँ पे चैप्टर सिक्स, ये है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और उसके नीचे है आपका अल्टरनेटिंग करंट एसी आप जिसे कहते हैं। और इसके बाद जो एट्थ यहाँ पे चैप्टर है, एट्थ चैप्टर फिफ्थ यूनिट के अंदर है, तो एट्थ चैप्टर है आपका विद्युत चुंबकीय तरंग। यहाँ पे एट्थ चैप्टर है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, जिसे हटाया नहीं गया है, स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे तो ये भी तैयार करना है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। और इसके बाद नाइन्थ चैप्टर को हटा दिया गया है बच्चों, नाइन्थ चैप्टर हट गया है जो कि था आपका ray optics and optical instrument, इसको हटा दिया गया है। अब यहाँ पे वेव ऑप्टिक्स जो कि है आपका तरंग प्रकाशिकी, यहाँ पे टेंथ चैप्टर है आपका वेव ऑप्टिक्स के भी कमेंट आ रहे थे कि सर ये हटा दिया गया है, नहीं हटा है, वेव ऑप्टिक्स आपको करना है। तो यहाँ पे मैं फिर से रिपीट करता हूँ इंग्लिश में, सबसे पहले electromagnetic induction, alternating current AC, और इसके बाद हो गया आपका एट्थ है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और वेव ऑप्टिक्स। रे ऑप्टिक्स हट गया है, उसको नहीं पढ़ना है। तो यहाँ पे तीन यूनिट आपकी हैं जो कि फोर्थ यूनिट, फिफ्थ यूनिट और सिक्स्थ, इन तीन यूनिट के अंदर भी चार चैप्टर हैं। अब चार चैप्टर में से सेम इसी टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, एक एक मार्क्स वाले कितने क्वेश्चन बनेंगे, सात क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और चार चार मार्क्स वाले भी दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मीन सेवन वन या सेवन, थ्री टू या सिक्स, फोर टू या एट। यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीप्लाई करके टोटल मार्क्स यहाँ पे हैं। और इसके बाद टोटल आप करेंगे इनको seven plus six plus eight, तो टोटल हो जाएंगे आपके इक्कीस, ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे इस तरीके का blueprint है। इसके बाद सेम एज it is आप नीचे आएंगे तो नीचे आप देख लीजिए सबसे पहले आपका सेवेंथ जो यूनिट है, seventh unit, eighth unit, ninth. Total physics में, टोटल physics में नाइन यूनिट है। नाइन यूनिट के अंदर आपके फोर्टीन चैप्टर हैं और फोर्टीन में से दो चैप्टर हटा दिए गए हैं, दो से तीन चैप्टर हटे हैं, तीन चैप्टर हटाए गए हैं। और यहाँ पे यहाँ तक हमने डिस्कस कर लिया, इसके बाद आगे बढ़ते हैं और आपका इलेवेंथ चैप्टर है जो विकिरण एवं द्रव्य की दैत्य प्रकृति, और इसके बाद है परमाणु जो कि एटम है ये आपका, और 14 चैप्टर आपका यहाँ पे है। हिंदी मीडियम वाले देख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए हम डिक्टेट करते हैं। तो इलेवेंथ चैप्टर है आपका डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन, जो आपका इलेवेंथ चैप्टर यहाँ पे आप देख सकते हैं, dual nature of radiation chapter है ये आपका। इसके बाद है एटम, न्यूक्लियाई हटा दिया गया है। और इसके बाद फोर्टीन्थ है जो आपका वो है सेमी कंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस, जो है आपका लास्ट चैप्टर सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स वाला। तो यहाँ पे ये आपके पूरे चैप्टर हैं। अब देखिए तीन यूनिट लास्ट की बची हुई है, सेवेंथ एट्थ नाइन्थ, इन तीन यूनिट के अंदर तीन चैप्टर हैं, आपने यहाँ पे देख लिए। और इसके बाद same as it is question आपके ऊपर पूछे जा रहे थे, उसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक एक मार्क्स वाले सात क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सात प्रश्न, और यहाँ पे तीन तीन मार्क्स वाले तीन प्रश्न पूछे जाएंगे, सेवन मार्क्स, और सेम एज it is चार चार मार्क्स वाले भी आपके तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मीन्स फोर थ्री या ट्वेल्व यहाँ पे। अब ये चीज बदल गई, चार मार्क्स वाला एक क्वेश्चन और ऐड हो गया यहाँ पे, तो टोटल मार्क्स हो जाएंगे आपके ट्वेंटी एट, इक्कीस इक्कीस दो बार जोड़िए और अट्ठाईस को जोड़िए तो टोटल मार्क्स हो जाएंगे आपके सेवेंटी, सत्तर मार्क्स का पेपर आएगा। और यहाँ पे देखिए इस बार पांच मार्क्स वाला क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा और दो मार्क्स वाला क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। यहाँ पे सिर्फ एक मार्क्स वाले क्वेश्चन आएंगे, तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन आएंगे और चार मार्क्स वाले क्वेश्चन आएंगे। I hope आपको physics का blueprint अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो फिर से कमेंट कीजिए, फिर से हम एक अलग वीडियो ले आएंगे। और आप व्हाट्सअप पे भी पूछ सकते हैं, अगर कोई भी दिक्कत है पर्सनली मुझे मैसेज कर सकते हैं, सबके पास नंबर होगा व्हाट्सअप ग्रुप में अगर आप लोग जुड़ गए हैं तो। और इसके अलावा इंस्टा पे भी फॉलो कर लीजिए। इसके बाद हम देख लेते हैं केमिस्ट्री का blueprint. अब यहाँ पे केमिस्ट्री का blueprint हम डिस्कस करने वाले हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में देखेंगे। तो यहाँ पे केमिस्ट्री का पेपर भी 70 मार्क्स का आता है, सबको पता है। अब यहाँ पे हम डिटेल में बात करेंगे, केमिस्ट्री का भी आपको अच्छे से समझ में आ जाए। सबसे पहले तो यूनिट देखना है, उसके बाद चैप्टर्स। तो यहाँ पे यूनिट तो कुछ नहीं दी गई है, यूनिट के बारे में physics में आपकी यूनिट है, केमिस्ट्री में आपके डायरेक्ट चैप्टर है। तो chapter first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth. अब यहाँ पे हम डायरेक्ट देखेंगे, सबसे पहले रुकिए। तो सबसे पहला चैप्टर है आपका ठोस, जो कि है सॉलिड स्टेट। सेकंड है विलयन, जो कि है आपका सॉल्यूशन। और थर्ड है वैद्युत रसायन। वैद्युत रसायन को आप इंग्लिश में क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इसके बाद है फोर्थ रासायनिक वलगतिकी, वलगतिकी। तो यहाँ पे ये है आपका केमिकल काइनेटिक्स। क्या है? Chemical kinetics. और फिफ्थ है आपका पृष्ठ रसायन, जिसे आप कहते हैं सरफेस केमिस्ट्री।
तो यहाँ पे ये जो आपके पांच चैप्टर हैं, अब केमिस्ट्री में थोड़ी सी दिक्कत आपको हो सकती है। पांच चैप्टर में से आपके इतने क्वेश्चन बनेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन मैं सर्किल लगा रहा हूँ, तो यहाँ पे इतने क्वेश्चन आपके बनेंगे और यहाँ पे एक एक मार्क्स वाले सात क्वेश्चन पूछे जाएंगे इन पांचों चैप्टर में से। अब एक एक मार्क्स वाले जो चैप्टर बनेंगे वो पांचों चैप्टर में से किसी भी चैप्टर से पूछा जा सकता है, ये दिक्कत होगी आपके साथ। और उसके बाद तीन तीन मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किसी को पता नहीं है कि किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछ लेगा, इस बार दिक्कत है बच्चों को। इसके बाद चार चार मार्क्स वाले जो क्वेश्चन हैं वो दो क्वेश्चन बनेंगे यहाँ पे, मीन सेवन वन या सेवन, थ्री थ्री या नाइन और इसके बाद फोर टू या एट, मीन्स चौबीस अंक चौबीस मार्क्स के क्वेश्चन आपके इन पांच चैप्टर से पूछे जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे समझ में आ गई इतनी बात सबको। तो यहाँ पे कमेंट करके आप लोग बता दीजिए केमिस्ट्री का blueprint समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे इन पांच चैप्टर से आपके 24 मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे और देखिए एक एक मार्क्स वाले सात क्वेश्चन, तीन तीन मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन, चार चार मार्क्स वाले दो क्वेश्चन। अब यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, हाँ, हाँ तो दो दो मार्क्स वाले और तीन तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन इस बार नहीं पूछे जा रहे हैं। हमने physics में भी देखे, अब केमिस्ट्री में देख रहे हैं, तो दो दो मार्क्स और पाँच पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन अभी तक तो नहीं पूछे, अब आगे देखेंगे। तो इसके बाद है आपका sixth chapter P block element है जो आपका पी ब्लॉक के तत्व, और इसके बाद है D and F block element, D and F block के तत्व। इसके बाद है एट्थ चैप्टर आपका, और यहाँ पे एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल वाला चैप्टर है जो हट गया है, सबको पता होगा। और इसके बाद है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री जो आपकी यहाँ पे उपसंयोजी रसायन। इसके बाद है दैनिक जीवन में रसायन जो कि है आपका, यहाँ पे ये चैप्टर मुझे थोड़ी हिंदी में समझ में नहीं आ रहा है। हाँ, तो ये चैप्टर है आपका केमिस्ट्री एंड एवरीडे लाइफ। अगर कोई गलती होती है तो कोई बात नहीं, इग्नोर कीजिए क्योंकि हिंदी में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो केमिस्ट्री एंड एवरीडे लाइफ ये आपका चैप्टर है, और यहाँ तक P block, D and F block, coordination chemistry और केमिस्ट्री एंड एवरीडे लाइफ, ये आपके चार चैप्टर हैं। अब लास्ट वाले चैप्टर को उठा के इन्होंने यहाँ पर रख दिया है नाइन्थ नंबर पे। तो इन चारों चैप्टर से एक एक मार्क्स वाले क्वेश्चन कितने पूछे जाएंगे बच्चों, चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब यहाँ पे सात चार ग्यारह और दस इक्कीस, इक्कीस क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव टाइप पूछे जाएंगे। अभी तक बीस क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन अब इक्कीस आएंगे। physics में भी इक्कीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो एक एक मार्क्स वाले चार क्वेश्चन बनेंगे, तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनेंगे इन चार चैप्टर से, और चार चार मार्क्स वाले भी दो क्वेश्चन बनेंगे इन चार चैप्टर से। तो अब ये तो किसी को नहीं पता कि कौन से चैप्टर से चार मार्क्स का पूछ रहा है, कौन से चैप्टर से तीन मार्क्स का पूछ रहा है। तो सबको सभी टॉपिक को कवर करना होगा, सभी क्वेश्चन को कवर करना होगा, और सभी स्टडी मटेरियल आपको Study Gear पर मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। और यहाँ पे देखिए फोर वन या फोर हो जाएगा आपका, मीन्स एक एक मार्क्स वाले क्वेश्चन चार बनेंगे और तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनेंगे तो छः अंक के हो जाएंगे, और चार चार मार्क्स वाले दो क्वेश्चन आठ अंक के हो जाएंगे। टोटल आपके एटीन मार्क्स पूछे जाएंगे इन चार चैप्टर से।
ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। 18 नंबर आपके इन चार चैप्टर से होने वाले हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे चैप्टर टेंथ आपका स्टार्ट हो जाता है, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteen, tenth, eleven, twelfth, thirteen, fourteen यहाँ तक। हेलो एल्केन यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, halo alkane and halo arenes, ये आपका चैप्टर है। इंग्लिश मीडियम वाले भी समझ गए, हिंदी मीडियम वाले भी समझ गए। इसके बाद है एल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर, और इसके बाद है यहाँ पर कार्बो कार्बोक्सिलिक अम्ल। यहाँ पे आप लोग समझ गए अम्ल क्या होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड जिसे आप कहते हैं, ये अलग से रखा गया है। यहाँ पे अमाइंस, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अमीन्स, और जीव अणु मीन्स आपका बायोमोलिक्यूल्स, बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर है ये, जीव अणु। समझ में आ गई सबको बात इंग्लिश में। इसके बाद देखिए यहाँ पे टोटल आपके पांच चैप्टर हैं। पांच चैप्टर में से एक मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है, एक एक मार्क्स वाले क्वेश्चन बनेंगे, वो दस क्वेश्चन बनने वाले हैं। यहाँ पे लास्ट के जो आपके ये पांच चैप्टर बचे हैं, इन पांच चैप्टर में से सबसे पहले इसको रब किया जाए ताकि किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो समझने में। और देखिए कोई भी अगर आपको डाउट आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपको रिप्लाई दिया जाएगा within ten to fifteen minutes. अब यहाँ पे ये पांच चैप्टर हैं जो आपके, इन पांच चैप्टर में से आपके दस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Means fill in the blanks भी पूछ सकता है, objective choose the correct answer भी पूछ सकता है, सही विकल्प जिसे आप कहते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, या फिर सही जोड़ी बनाने भी आ सकता है, और एक शब्द या फिर एक वाक्य में उत्तर लिखने भी आ सकता है। तो आपको तैयारी अच्छे से करनी होगी, तब जाके आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पे इन टोटल पांच चैप्टर से, और चार चार मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन बनेंगे। यहाँ से हाई वेटेज हो जाता है बारह मार्क्स का, क्योंकि यहाँ पे एट मार्क्स थे, यहाँ पे भी एट मार्क्स थे, लेकिन यहाँ बारह मार्क्स हो जाते हैं। तो टोटल पेपर आपका सेवेंटी मार्क्स का बनेगा। आप ऐड कर सकते हैं चौबीस प्लस अठारह प्लस अट्ठाईस, इनको ऐड करेंगे तो सेवेंटी मार्क्स का आपका पेपर बनेगा। तो अब हम बायो के डिस्कस करेंगे, इसके बाद मैथ्स का blueprint भी हम डिस्कस करेंगे। और एग्जाम पैटर्न पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। अगर स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर आपने पहले वीडियो अपलोड किया था, आपने एग्जाम पैटर्न बताया था वही रहेगा, जी नहीं, वो एग्जाम पैटर्न अब नहीं रहेगा। एग्जाम पैटर्न पूरी तरीके से चेंज हो गया है, क्योंकि पहले आपके दो दो मार्क्स वाले क्वेश्चन बनते थे, पाँच पाँच मार्क्स वाले, बट 2021 में दो या पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन आने वाले नहीं है। तो यहाँ पे बायो जीव विज्ञान का हम देख लेते हैं blueprint दोनों मीडियम में। तो सबसे पहले यहाँ पे यूनिट वन आप देख लीजिए, यूनिट वन है ये आपकी बायो में यूनिट है, यूनिट सेकंड है और यूनिट थर्ड। यहाँ पे इन इकाई में डिवाइड किया गया है इन यूनिट्स में। तो यहाँ पे सबसे पहले जो चैप्टर है आपका जीवों में जनन, मीन्स ये चैप्टर है आपका रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स।
इंग्लिश मीडियम वाले देखते जाए, reproduction in organisms second chapter है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन, मीन्स जिसे आप कहते हैं sexual reproduction in flowering plants. और ये है आपका मानव जनन, जिसे आप कहते हैं रिप्रो ह्यूमन रिप्रोडक्शन। क्या कहते हैं? ह्यूमन रिप्रोडक्शन। इसके बाद है जनन स्वस्थ, तो ये चैप्टर है आपका रिप्रोडक्टिव हेल्थ। तो यहाँ पे इंग्लिश में भी हमने बता दिए, अब हम blueprint को डिस्कस करते हैं थोड़ा। तो इन चारों चैप्टर से एक एक मार्क्स वाले सात क्वेश्चन बनेंगे और तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनेंगे और चार चार मार्क्स वाले भी दो क्वेश्चन बनेंगे। मीन्स यहाँ पे एक एक मार्क्स वाले सात क्वेश्चन बनेंगे तो सात अंक यहाँ से हो जाएंगे, तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन बनेंगे तो छह अंक यहाँ से हो जाएंगे, तीन गुणे छह कीजिए, चार गुणे दो कीजिए तो आठ यहाँ से। टोटल आप इन नंबर को ऐड करेंगे तो इक्कीस अंक आपके इन चार चैप्टर से हो जाएंगे। अगर आपने इन चार चैप्टर को अच्छे से पढ़ा तो आपके यहाँ से इक्कीस नंबर कंफर्म हो जाएंगे, लेकिन इस बार दिक्कत आने वाली है। इसके बाद है आपका fifth chapter, sixth, seventh, eighth, इन चैप्टर को देख लेते हैं इंग्लिश में और हिंदी में। बासंगति, बासंगति तथा विविधता के सिद्धांत, हिंदी में थोड़ी दिक्कत आ सकती है, इग्नोर कीजिए। इसके बाद है बासंगति के अगिणवक आधार, यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है क्या लिखा है। इसके बाद है विकास, मानव स्वास्थ्य तथा रोग, यहाँ पे ये चैप्टर है, इनको इंग्लिश में बताते हैं हम एक बार। तो फिफ्थ चैप्टर है आपका principle of inheritance and variation, ये जो फिफ्थ चैप्टर है बासंगति, ये है आपका principle of inheritance and variation. इसके बाद है आपका molecular basic inheritance, sixth chapter है आपका molecular basis of inheritance. Seventh chapter है आपका जो विकास, इसका मतलब होता है इवोल्यूशन, क्या होता है? Evolution, seventh chapter. अब एट्थ चैप्टर है मानव स्वास्थ्य तथा रोग, ये है आपका ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज। तो इन चार चैप्टर से इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप के। तो एक एक मार्क्स वाले सात क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसा आप सबको पता है, तो सात मार्क्स यहाँ से हो गए। अब तीन तीन मार्क्स वाले दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके, तो छह मार्क्स आपके यहाँ से हो गए, तीन गुणे छह कर दीजिए। इसके बाद चार चार मार्क्स वाले भी दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो चार गुणे आठ कीजिए, तो आठ मार्क्स यहाँ से हो गए। अब इन नंबर को आप टोटल ऐड करेंगे, चार धन छह धन आठ, सेवन प्लस सिक्स प्लस एट, तो आपके ट्वेंटी वन मार्क्स यहाँ से हो जाएंगे। तो यहाँ तक आपके कितने मार्क्स हो गए? 42 मार्क्स आपके यहाँ से हो गए। अब 28 मार्क्स आपके यहाँ से हो जाएंगे, तो 70 मार्क्स का आपका पेपर बन जाएगा बायोलॉजी का। अब हम आगे के चैप्टर देख लेते हैं। चैप्टर टेंथ है आपका मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, क्या है? अब यहाँ पे एक बात बता दूं, नाइन्थ चैप्टर था जो आपका strategies for enhancement in food production, इसको हटा दिया गया है। इकोसिस्टम को भी हटा दिया गया है, इन्वायरमेंटल इशूज को भी हटा दिया गया है। हिंदी में बात कर लेते हैं, खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति, इसको हटाया गया है। और पारिस्थितिकी तंत्र इसको हटाया गया है और पर्यावरण मुद्दे इसको हटा दिया गया है। अब यहाँ पे चैप्टर टेंथ है आपका मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, इसको कहते हैं माइक्रोबेब्स इन ह्यूमन वेलफेयर। इसके बाद है जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत व प्रक्रम, तो इसको अपन कहते हैं इलेवेंथ चैप्टर है ये आपका biotechnology principle and process. Chapter twelfth है बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन, जो आप चैप्टर ट्वेल्थ देख रहे हैं। इसके बाद है चैप्टर थर्टींथ जीव में समष्टियां, तो यहाँ पे ये चैप्टर है आपका चैप्टर थर्टींथ जो है आपका ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशन। इसके बाद है लास्ट चैप्टर फोर्टींथ जैव विविधता एवं संरक्षण, तो ये चैप्टर है आपका बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन। तो यहाँ तक हमने इंग्लिश में देख लिए। अब हम यहाँ पे इन चैप्टर के मार्क्स अलॉट देख लेते हैं कि किस चैप्टर से कितने मार्क्स अलॉट किए गए हैं। तो यहाँ पे इन कितने चैप्टर है, यहाँ पे पांच चैप्टर रखे गए हैं। तो पांचों चैप्टर से इतने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक एक नंबर वाले सात क्वेश्चन बनेंगे और तीन तीन नंबर वाले तीन क्वेश्चन बनेंगे, काफ़ी ज़्यादा वेटेज है यहाँ से। और चार चार मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन बनेंगे, मीन्स सेवन वन या सेवन, थ्री थ्री या नाइन और फोर थ्री या ट्वेल्व। मीन्स टोटल आप इनको ऐड करेंगे तो एटीन मार्क्स आपके यहाँ से हो जाएंगे। टोटल सेवेंटी मार्क्स का आपका पेपर आने वाला है। तो यहाँ तक बायो का सबको समझ में आ गया होगा। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप इंस्ट्रक्शन जो निर्देश दिए रहते हैं अगर आप उनको रीड करते हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पे आपको एग्जाम पैटर्न की जानकारी भी मिल जाएगी। सबसे पहले हम इसको भी देख लेते हैं क्योंकि अभी तक नहीं देखा। विषय से संबंधित आधारभूत जानकारी के प्रश्न जिनके आधार पर इकाई एवं विषय वस्तु नियत है पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा प्रश्न निम्न अनुसार रहेंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्न मींस ऑब्जेक्टिव आप जिन्हें कहते हैं, तीस प्रतिशत आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बायोलॉजी में भी अब थर्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव पूछे जा रहे हैं जो कि एक एक मार्क्स के रहेंगे, काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद विषय पर आधारित प्रश्न जिसे आप सब्जेक्टिव कहते हैं, क्या कहते हैं, विषय पर आधारित सब्जेक्टिव, अभी मैंने ऊपर नाम लिया था। इसके बाद ये तीन तीन अंक के रहेंगे, लगभग seventy five to hundred words में आपको लिखना होगा। और विशेषणात्मक जिसे आप एनालिटिकल प्रश्न कहते हैं वो चालीस प्रतिशत रहेंगे, यहाँ पे थर्टी परसेंट रहेंगे और ये फोर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव रहेंगे, थर्टी परसेंट आपके ये क्वेश्चन रहेंगे और फोर्टी परसेंट आपके ये क्वेश्चन रहेंगे चार अंक वाले, जिन्हें आप एक सौ बीस या फिर एक सौ पचास शब्दों में लिखेंगे। One twenty to one fifty words आप इनकी वर्ड लिमिट रहेगी। इसके बाद है प्रश्न यहाँ पे थर्ड इंस्ट्रक्शन जो दिया हुआ है, थर्ड निर्देश है ये आपका तीसरा, विषय पर आधारित एवं विषणात्मक विशेषात्मक प्रश्नों में विकल्प इस प्रकार होंगे। पांच प्रश्नों में से कोई तीन प्रश्न हल करना अनिवार्य है। मीन्स यहाँ पे आपको पांच क्वेश्चन दिए रहेंगे, पांच में से कोई तीन आपको करना होगा। पेपर इजी आएगा, टेंशन मत लेना बच्चों, पेपर इजी आएगा और Study Gear आपके साथ है। पांच प्रश्नों में से तीन प्रश्न आपको करना होगा, कंपलसरी रहेगा, और छह प्रश्नों में से चार प्रश्न आपको करना होगा। तो कोई दिक्कत वाली नहीं है बात, क्योंकि स्टूडेंट से इतने क्वेश्चन तो बन जाएंगे, अगर चॉइस रहेगी तो स्टूडेंट अच्छे से कर देंगे।
तो स्टूडेंट्स यहाँ तक हमने physics, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का blueprint देख लिया है इंग्लिश और हिंदी मीडियम में। अब हम देखने वाले हैं मैथ्स का, जो कि है आपकी उच्च गणित हायर मैथमेटिक्स, इसका blueprint भी देख लेते हैं। तो पेपर आपका हंड्रेड मार्क्स का आएगा, तीन घंटे आपको दिए जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सही बात है। यहाँ पे इकाई क्रमांक यूनिट में डिवाइड किया गया है, जो कि ऊपर से डिवाइड है, blueprint को डिवाइड किया गया है, ये सब अपने काम का नहीं है। डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं, पॉइंट पर आते हैं। संबंध एवं फलन, रिलेशन एंड फंक्शन जो आपका चैप्टर है। इसके बाद है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय, ये है आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। और इसके बाद है आपका फलन, जो कि फलन कौन सा चैप्टर है ये तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। फलन ये आपका रिलेशन सॉरी फंक्शन है, और अव्ययु ये आपका है मैट्रिक्स, और इसके बाद है डिटर्मिनेंट्स। तो यहाँ पे जो फलन ये लिखा गया है, ये ऊपर आपको फलन दिख रहा होगा। फलन का मीनिंग होता है फंक्शन। क्या होता है बच्चों? फंक्शन। तो यहाँ पे पांच चैप्टर आप नहीं कहेंगे, यहाँ आप डायरेक्ट कहेंगे चार चैप्टर हैं आपके, क्योंकि यहाँ रिलेशन एंड फंक्शन जो आपका चैप्टर है यहीं पे फलन लिख दिया है, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले हम इसको रब करते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले संबंध एवं फलन, रिलेशन एंड फंक्शन आपको पता है, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, और यहाँ पे फंक्शन लिखा है, इसको काटो सबसे पहले। और इसके बाद है आपका मैट्रिक्स, और ये है आपका डिटर्मिनेंट्स। तो इंग्लिश में आपने देख लिए, अब हम मार्क्स देख लेते हैं, मार्क्स जो अलॉट किए गए हैं। सबसे पहले एक एक मार्क्स वाले प्रश्न जो आपके बनेंगे, वन वन मार्क्स वाले क्वेश्चन बनेंगे, वो आपके बनेंगे टेन क्वेश्चन, दस प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे एक एक नंबर वाले, और तीन तीन मार्क्स वाले चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ से, और चार चार मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, चार चार मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन बनेंगे। तो यहाँ से टोटल दस मार्क्स आपके यहाँ से हो गए, और थ्री फोर या ट्वेल्व आपके यहाँ से हो गए, फोर थ्री या ट्वेल्व आपके यहाँ से हो गए, मीन्स चौंतीस नंबर आपके इन शुरू के चार चैप्टर से रहने वाले हैं। काफ़ी अच्छी बात है, चौंतीस मार्क्स आप यहाँ से अच्छे से पढ़िए, मैथ्स को लगाते रहिए, और कोई दिक्कत है तो कमेंट कीजिए, हम आपको आईएमपी क्वेश्चन भी दे चुके हैं पहले, लेकिन अब हम नए क्वेश्चन आपको देंगे इनके बेस्ड पर। तो यहाँ पे एक या सॉरी दो या फिर पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन अभी नहीं आएंगे दो हज़ार इक्कीस में, आपको सिर्फ एक मार्क्स वाले, तीन मार्क्स वाले, चार मार्क्स वाले क्वेश्चन पढ़ना है। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर हम देखते हैं। यहाँ पे है आपका सात्व एवं अवकलनीयता। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, इंग्लिश में बात करें। इसके बाद है अप, अवकलज के अनुप्रयोग, अवकलज मीन्स एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स। इसके बाद है समाकलन, जिसे आप इंटीग्रल्स कहते हैं, और इसके बाद है समाकलनों के अनुप्रयोग मीन्स एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स हो सकता है, हाँ वही है। तो यहाँ से चार जो आपके चैप्टर हैं ये, इन चारों चैप्टर से पैंतीस मार्क्स आपको दिए जाएंगे। पैंतीस मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ से आएंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम सबसे पहले देखिए तो यहाँ से एक एक मार्क्स वाले दस क्वेश्चन बनेंगे, सबको पता है। तीन तीन मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन बनेंगे। यहाँ थोड़ी सा वेटेज कम है, नौ नंबर के हैं यहाँ पे। और चार चार मार्क्स वाले चार क्वेश्चन बनेंगे तो यहाँ पे वेटेज बढ़ा दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए ऊपर था चौंतीस और नीचे हो गए हैं पैंतीस मार्क्स। काफ़ी अच्छी बात है, चौंतीस, पैंतीस, अब इसके बाद इकतीस यहाँ पे हैं तो टोटल आपके हंड्रेड हो जाएंगे। लास्ट है अवकल समीकरण, रैखिक प्रोग्राम मीन्स जो आपका होता है वो लीनियर प्रोग्रामिंग होता है शायद, हाँ उसी को कहते हैं प्रायिकता प्रोबेबिलिटी। अवकल समीकरण है आपका, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, डिफरेंट डिफरेंशियल इक्वेशन। क्या कहते हैं बच्चों, डिफरेंशियल इक्वेशन, अवकल समीकरण, डिफरेंशियल इक्वेशन, लीनियर प्रोग्रामिंग, प्रायिकता प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ से इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, एक एक मार्क्स वाले दस क्वेश्चन, तीन तीन मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन, चार चार मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन, तो टोटल यहाँ से इकतीस मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे। तो आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि हमने आपके साथ इतनी मेहनत की है तो आप एक बार वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो चलिए अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और सेकंड चैनल है हमारा स्टडी जानकारी, अगर आपने उस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। और गाइस इंस्टा पे जरूर फॉलो कीजिए, वन Study Gear Instagram आईडी है हमारी। इसके अलावा व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक आपको जल्द मिलेगी। व्हाट्सअप ग्रुप क्रिएट हो गया है, उसमें लगभग सौ से डेढ़ सौ बच्चे जुड़ चुके हैं। और आपको भी जुड़ना है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए, वहाँ पे आपको लिंक दे दी जाएगी।